तो लास्ट वीडियो में हमने FastAPI में सर्वर लिखा था। आज के वीडियो में हम React JS का यूज़ करके एक Website बनाएंगे जिसमें आप वो पोटैटो प्लांट की इमेज drag and drop कर सकते हो और वो Website आपको प्रेडिक्शन करके बताएंगी कि भैया प्लांट में लीफ में डिसीज़ है कि नहीं। अब क्योंकि ये deep learning की सीरीज़ है, मैं डिटेल में रिएक्ट में नहीं जाने वाला हूँ। मेरी चैनल का गोल है आपको deep learning सिखाना, न कि वेब। तो React JS के बहुत सारे tutorials है यूट्यूब पे, तो आप थोड़े बहुत देख लीजिए तो आपको पता चले। मैं सिर्फ ओवरव्यू ही दूंगा और मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि डिटेल में जाए, जाएंगे तो बहुत सारा टाइम इसमें स्पेंड होगा। तो आप ये बात ध्यान में रखिए, अगर कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती है तो वीडियो पॉज करके दूसरे रिएक्ट के ट्यूटोरियल चेक कर दीजिए। शुरू करते हैं।
Installation के लिए आप मेरे गिटहब पेज पे जाइए, इसकी लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में नीचे दी है। यहाँ पे ये जो पेज आप यहाँ पे इस लिंक पे जाएगा ना, तो यहाँ पे React JS की Installation इंस्ट्रक्शंस है। आपको Node JS install करना है सबसे पहले, तो यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे सारी इंस्ट्रक्शंस है। npm install करना है। npm मतलब वो पिप जैसा होता है जिससे आप अलग-अलग जावास्क्रिप्ट के मॉड्यूल्स इंस्टॉल कर सकते हो। और Node JS है वो backend है, जैसे FastAPI हमारा backend था ना, वैसे ही Node JS web technology के लिए एक backend है। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, आप ये जार्गन से घबराइए मत, थोड़ा थोड़ा ट्राई कीजिए, धीमे धीमे आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है कि आपको ये जो डायरेक्टरी है फ्रंट एंड, वो आपको सीधे क्लोन करना है। तो मैं ऑफकोर्स आपको गिट क्लोन के कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, इसका आप कॉपी करके आपका जो गिट बैश वगैरह है उसमें आप क्लोन कर दीजिए। तो मैं जो अपना कोड डायरेक्टरी है सी कोड, ठीक है, वहाँ पे गिट क्लोन ये करूँगा ना तो ये क्लोन हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी क्लोन कर दी है डायरेक्टरी, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे दिखती है। तो यहाँ पे देखो पोटैटो डिसीज क्लासिफिकेशन की डायरेक्टरी मैंने क्लोन कर दी है, ठीक है। यहाँ पे फ्रंट एंड करके एक फोल्डर है, उसको कंट्रोल सी कॉपी कीजिए और आपकी जो डायरेक्टरी जिसमें आप काम कर रहे हो अभी, मेरे लिए पोटैटो डिसीज मेरी वर्किंग डायरेक्टरी है। देखा हमने अब तक API save model training बनाया है और अभी मैं फ्रंट एंड को कॉपी पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो चलो ये पूरा कॉपी पेस्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक दूसरे इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। और ये करने के बाद आप npm install from lock json run करोगे।
फाइलें कॉपी हो रही है तब तक हम विजुअल स्टूडियो कोड चालू करेंगे। मैं जावास्क्रिप्ट डेवलपमेंट या वेब डेवलपमेंट के लिए विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करता हूँ, पाइथन के लिए पाईचार्म यूज़ करता हूँ। ये जब भी आ जाता है तब आप फाइल ओपन फोल्डर करके आपका जो पोटैटो डिसीज वाला जो फोल्डर है उसको आप ओपन कर दीजिए। अब, अब जब आप उसको ओपन करोगे तो आपका जो फ्रंट एंड फोल्डर जो कॉपी हुआ है ना, देखो ये फिर मेरे पूरे फोल्डर है, फ्रंट एंड जो फोल्डर कॉपी हुआ है उसमें दो फाइल है, package JSON, package lock JSON. तो पैकेज लॉक जेसन जो है, ये देखिए पैकेज जेसन और package lock dot lock JSON जो है ना, वो requirement dot T X T की तरह है। पाइथन में जो requirement dot T X T सारी डिपेंडेंसीज किसको इंस्टॉल करना है वो स्पेसिफाई करती है। उसी तरीके से पैकेज जेसन में आप देखिए मॉड्यूल का नाम है फोटो, वर्जन ये है, उसकी डिपेंडेंसी ये है, ठीक है। तो ये सारी डिपेंडेंसीज जो है वो यहाँ पे वो लिस्ट डाउन करता है। और पैकेज लॉक जो जेसन होता है वो पैकेज लॉक जेसन, जैसे अगर मैं फ़ोटो हूँ तो फ़ोटो पे क्या डिपेंडेंसी है वो थोड़ा डिटेल में होता है। उसमें आप उसकी शाह जो गिट का जो कमिट है इंटीग्रिटी राइट, वो थोड़ा डिटेल में एग्जैक्ट स्नैपशॉट आपको लाने में वो हेल्प करता है। तो इससे है ना प्रेडिक्टेबिलिटी अच्छी रहती है। तो आई होप ये समझ गए होंगे पैकेज लॉक जेसन और package JSON requirement dot T X T की तरह है। और आप, मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे इसको इंस्टॉल करना है। देखो यहाँ पे बताया है कि आप जब npm install ये करोगे तो एग्जैक्टली हम ये करके देखते हैं। तो मैं सी डी पोटैटो डिसीज में आ गया। मैंने देखो फ्रंट एंड मेरी डायरेक्टरी अभी कॉपी हो चुकी है, तो मैं, मैं क्या करता हूँ सी डी फ्रंट एंड, ठीक है। और यहाँ पे देखो यहाँ पे पैकेज लॉक जेसन है, तो मैं npm install और इंस्टॉल के बाद फ्रॉम लॉक जेसन, मतलब ये जनरली अगर npm install करोगे तो वो पैकेज डॉट जेसन यूज़ करेगा। मेरे को package lock dot JSON use करना है क्योंकि उसमें एग्जैक्ट स्नैपशॉट होता है। पैकेज डॉट जेसन यूज़ करता है ना, कई बार अगर मॉड्यूल अपडेट हुआ उसकी डिपेंडेंसी अपडेट हुई तो अपडेटेड डिपेंडेंसी को इंस्टॉल करेगा। एक मिनट मैं क्या कर देता हूँ, एक्चुअली उसका कमांड है फ्रॉम लॉक जेसन। और अगर अगेन ये वेब ट्यूटोरियल नहीं है तो अगर आपको ये सब चीज़ें थोड़ी ऊपर जा रही है, <laughs> थोड़ा बाउंस अगर जा रहा है ना दोस्तों, प्लीज़ रिएक्ट के एनपीएम के कुछ बेसिक वीडियोस यूट्यूब में से देख लीजिए। अब देखो इसने इंस्टॉल कर दिया, लेकिन ये बोल रहा है npm audit fix। तो कुछ वल्नरेबिलिटीज़ होती है और वल्नरेबिलिटी को फिक्स करने के लिए ये npm audit fix आपको कमांड रन करना पड़ता है। अगेन आप गूगल कर सकते हो डिटेल में जानने के लिए इसके लिए।
ठीक है, तो अब ये मेरा Installation हो गया। अब गिटहब में नेक्स्ट स्टेप बोलते हैं copy dot environment example as dot environment और चेंज करो। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अपने पोटैटो डिसीज में जब जाता हूँ फ्रंट एंड में, तो ये डॉट एनवायरनमेंट और डॉट एनवायरनमेंट डॉट एग्जाम्पल है, तो इसको मैंने एज ए डॉट एनवायरनमेंट यहाँ पे कॉपी कर दिया। और यहाँ पे डॉट एनवायरनमेंट को आप ओपन करोगे जब अपने प्रोजेक्ट के अंदर, मैं डॉट एनवायरनमेंट फाइल यहाँ पे देखो, तो मैं आपको ये आपके जो FastAPI का backend है उसकी यूआरएल स्पेसिफाई करनी है। हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि वो लोकल होस्ट 8000 पे रन हो रहा है, इसलिए ये ये है। आप आपको अगर you know दूसरे अगर कोई पोर्ट पे रन कर रहे हो तो पोर्ट आप यहाँ पे जाके चेंज कर दीजिए। अब ये थी सेटअप की इंस्ट्रक्शन। अब हम प्रोग्राम को रन करने की थोड़ी इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। देखो गिटहब में मैंने सारी इंस्ट्रक्शन दी है। अगर आप फ्रंट एंड को रन करना चाहते हो तो आप फ्रंट एंड में आ जाइए और npm run start ये कमांड यूज़ कीजिए। तो मैं अपने कमांड प्रॉम्प्ट पे देखो मैं फ्रंट एंड में हूँ, ठीक है, तो मैं npm run start करता हूँ। अब मैं पहले दिखा देता हूँ कि इससे होता क्या है, बाद में हम कोड में जाके हम देखेंगे। देखो उसने मेरे को ब्राउज़र में ला दिया और ब्राउज़र में लोकल होस्ट कॉलन 3000 पे मेरी website अभी रन हो रही है। ठीक है, तो ये मेरी website है। आप राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट कोड करोगे तो आपको सारे एलिमेंट देखो अलग अलग एलिमेंट्स को लोकेट करना है वो सब कर सकते हो। आप कंसोल में जाके कुछ एरर्स वगैरह आ रही है तो वो देख सकते हो। आप सोर्सेस में जाके अगर आपको डिबगिंग करना है तो आप डिबगिंग भी कर सकते हो। जैसे यहाँ पे सोर्स है मेरा, तो मेरे को कुछ डिबगिंग करना है तो मैं डिबगिंग भी कर सकता हूँ। अब कोड का थोड़ा स्ट्रक्चर समझ लेते हैं। इस कोड में देखो यहाँ पे बाहर देखोगे ना तो सोर्स डायरेक्टरी में पूरा मेरा सोर्स है। नोड मॉड्यूल्स में मेरी सारी डिपेंडेंसीज इंस्टॉल है। जैसे Python में आपने बोला अगर जैसे import JSON, you know import sklearn, तो ये सारी डिपेंडेंसीज होती है, तो ये सारी साइट पैकेजेस में इंस्टॉल होती है। वैसे ही नोड JS में जो भी ये Babel, C S S tool, Emotion, ये सारी डिपेंडेंसीज है, वो नोड मॉड्यूल डायरेक्टरी में इस तरीके से लोकली वो इंस्टॉल कर दे, कर देता है। ठीक है, अब हम पब्लिक में मेरी सारी देखो मैंने codebasics, ये मेरे मेरी चैनल का लोगो यहाँ पे डाला है, यहाँ पे देखा लोगो ये ये तो वो लोगो वहाँ पे है, index dot H T M L है और robots dot T X T.
मेन मेन जो चीज़ है वो है सोर्स में। अब सोर्स में ऐप डॉट जे एस है वो आपकी मेन फाइल है। रिएक्ट फंक्शनल कंपोनेंट पे काम करता है, तो उसमें ये जो इमेज अपलोड है वो आपका मेन कंपोनेंट है। तो यहाँ पे आपकी एच टी एम एल रिटर्न होती है, और अगर आप इमेज अपलोड को देखोगे तो वो बोलते हैं इमेज अपलोड को डॉट स्लैश होम से हमने इंपोर्ट किया। तो ये है ना, जे एस हम लिखते नहीं है, लेकिन होम डॉट जे एस से इंपोर्ट किया, ये इक्वल है, ठीक है। तो होम डॉट जे एस कहाँ पे है? अच्छा यहाँ पे है, वहाँ से हमने इंपोर्ट किया इमेज अपलोड। चलो होम डॉट जे एस में जाते हैं। अच्छा इमेज अपलोड कहाँ है? चलो मैं सर्च करता हूँ इमेज। ओके, सो रिएक्ट में फंक्शनल कंपोनेंट का एक कॉन्सेप्ट होता है जिसमें आप इस तरीके से आप अपना जो इमेज है, जो इमेज अपलोड कंपोनेंट है उसको रिटर्न करते हो। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप यूट्यूब में जाके रिएक्ट फंक्शनल कंपोनेंट्स को सर्च कीजिए, और ये जो वाला वीडियो है ना वो काफ़ी अच्छा है, तो आप इस वीडियो को थोड़ा देख लीजिए, आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा कि रिएक्ट फंक्शनल कंपोनेंट होता क्या है। हमने, आप ये छः मिनट का वीडियो देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा। तो हमने वही किया है, यहाँ पे इमेज अपलोड करके एक फंक्शनल कंपोनेंट लिखा है, और ये है ना एक नोशन होता है, सिंटैक्स है स्पेशली जावास्क्रिप्ट का, कि जिसमें आप मान लो ये एक फंक्शन लिखा है और फंक्शन ये रिटर्न कर रहा है। बेसिकली ये, ये आपका फंक्शन है और वो फंक्शन देखो ये रिटर्न कर रहा है, पूरा एक H T M L fragment return कर रहा है, ठीक है। और ये H T M L fragment जो है वो आपने जो ये यू आई देखा, ये वाले यू आई को डिफाइन करता है, जैसे पोटैटो डिसीज क्लासिफिकेशन, ठीक है, ये एक टाइटल है। तो अगर आप यहाँ पे सर्च करोगे तो देखो आ गया, तो ये आपका टाइटल आ गया। आपका जो image drag and drop component है वो है ड्रॉप जोन एरिया। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे drop zone area from this, तो ये एक जैसे जैसे Python में मॉड्यूल होते हैं दोस्तों, वैसे ही रिएक्ट में मॉड्यूल होते हैं। तो अगर आप गूगल जाके अगर रिएक्ट ये करोगे तो ड्रॉप जोन जो कंपोनेंट है, मटीरियल यूआई ड्रॉप जोन, उसकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी, ठीक है। तो बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे मटीरियल यूआई ड्रॉप जोन आपको ये ऐसा एक यूआई देता है, तो अगर आप drag and ड्रॉप करोगे तो ये सारा बिहेवियर आ जाएगा। तो ये सारे रेडीमेड कंपोनेंट होते हैं दोस्तों, बहुत ही इजी होता है इन सब चीज़ों से आपको प्रोग्रामिंग करना। तो वो हमने ड्रॉप जोन कंपोनेंट यहाँ पे डाला है।
अब आपको लगता होगा यार तुम तो कोड रीड करके सीधा बातें ही कर रहे हो, लेकिन मैंने दोस्तों बताया कि डिटेल में जाएगी ना ये तो दस घंटे का ट्यूटोरियल हो जाएगा। तो आप कोड को कॉपी करके रन करके थोड़ा समझ लीजिए। अगर आप डेटा साइंटिस्ट हो तो मतलब वेब का इतना इन डेप्थ नॉलेज होना भी ज़रूरी नहीं है, तो थोड़ी बहुत सुपरफिशियल अंडरस्टैंडिंग है तो भी चलेगा। यहाँ पे ये ड्रॉप जोन एरिया मेन होता है और मैं जब भी इमेज को देखो, मेरी इमेज है, चलो मेरी इमेज कहाँ पे है, ट्रेनिंग में जाके यू नो कोई भी इमेज और लिप लाइट की मैं drag and ड्रॉप कर देता हूँ। देखो जब मैं drag and ड्रॉप करता हूँ, अब ये प्रोसेसिंग कर रहा है, मेरा back end server by the way नहीं चल रहा है तो ये एरर आएगी, लेकिन मैंने जब drag and ड्रॉप किया यहाँ पे तो वो ऑन सिलेक्ट फाइल, ये इवेंट हैंडलर, आपको यूआई इवेंट का पता होना चाहिए, तो ये ऑन सिलेक्ट फाइल कॉल करेगा। अच्छा, ऑन सिलेक्ट फाइल क्या है? ऑन सिलेक्ट फाइल जो आपकी फाइल आएगी उसको आप set selected file function call करोगे। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेट सिलेक्टेड फाइल क्या है? अच्छा, set selected file, selected file, use state, ओ भैया मैं कंफ्यूज हो गया, ये क्या है, ये यूज स्टेट क्या है? ठीक है, यूज स्टेट अगेन रिएक्ट का एक स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट है, आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा। देखो React use state and use effect, ठीक है, तो री यूज स्टेट ये पंद्रह मिनट का एक वीडियो है, सब वीडियो के मैं लिंक भी दूंगा, लेकिन यूट्यूब में फाइंड करना भी ईजी है। ये वीडियो देख लीजिए, इससे आपको यूज स्टेट क्या है और एंड यूज इफेक्ट, ये दोनों आपको थोड़ा समझ लेना पड़ेगा। ओवरऑल आइडिया ये है कि जब भी आप फाइल को drag and ड्रॉप करते हो, जैसे मैंने यहाँ पे ये वाली फाइल drag and तो ये फाइल की कंटेंट सेट सिलेक्टेड फाइल जब फंक्शन कॉल करते हो तो सिलेक्टेड फाइल करके एक वेरिएबल है। समझ लो कि सिलेक्टेड फाइल करके एक वेरिएबल है, जैसे Python में कोई वेरिएबल होता है ना, ऐसे एक सिंपल वेरिएबल है जिसमें आप फाइल की कंटेंट कॉपी कर रहे हो, ठीक है। तो ये ये सब यूज स्टेट वगैरह करने से ये फाइल की कंटेंट कॉपी हो गई, और उसके बाद में यूज इफेक्ट इन्वोक होगा और यूज इफेक्ट जो है वो सेंड फाइल फंक्शन कॉल करेगा। तो सेंड फाइल में हम एक्सियोस करके एक मॉड्यूल है जावास्क्रिप्ट में जो बेसिकली एचटीटीपी रिक्वेस्ट अपने backend को भेजेगा। अब backend को कहाँ पे भेजेगा, देखो ये ये वाली यूआरएल पे, और ये यूआरएल को कहाँ पे हमने डिफाइन किया आपको याद है, एनवायरनमेंट में। तो local host colon eight thousand predict पे हम अपनी जो फाइल की कंटेंट है, फाइल की कंटेंट सिलेक्टेड फाइल में है, लेकिन उसको हम फॉर्म डेटा वेरिएबल क्रिएट करके उसको फाइल में डाल देंगे। अगर कुछ मेमोरी आपके पास है हमारे लास्ट वीडियो की, तो हमने पोस्टमैन में एग्जैक्टली यही किया था। पोस्टमैन में हमने ये फॉर्म डेटा क्रिएट किया था जिसमें फाइल करके की थी, उसकी वैल्यू ये जो है ना वो एक्चुअल फाइल, हमने क्या किया था, सिलेक्ट फाइल करके एक्चुअल फाइल हमने यहाँ पे डाली थी। तो सेम एग्जैक्ट चीज़ अभी यहाँ पे हो रही है। एक फॉर्म डेटा क्रिएट हुआ, की है फाइल, सिलेक्टेड फाइल है उसकी फाइल की कंटेंट, बाइट जो डेटा होता है वो, और बाद में एक्सियोस का यूज़ करके हम पोस्ट मेथड कॉल कर रहे हैं जो कि हमें रिस्पॉन्स रिटर्न करेगी, और जो रिस्पॉन्स आता है वो सेट डेटा में यहाँ पे वो सेट हो जाएगा। तो दोस्तों चलो अब हम सब चीज़ों को टेस्ट करते हैं। पहले तो आपको backend का सर्वर चलाना है, आप टी एफ सर्विंग भी चला सकते हो, लेकिन मैं मेन डॉट पाई जो है अपना वो मेन सर्वर चला रहा हूँ। मैं यहाँ से चला रहा हूँ, आप कमांड प्रॉम्प्ट से भी चला सकते हो। दोनों ऑप्शंस एकदम, दोनों मतलब सेम ही है। देखो मैं मेरा backend में सर्वर चला रहा हूँ और ये सब वो मॉडल को डाउनलोड करता है तो लोड करता है तो टाइम लगता है, लेकिन देखो लोकल होस्ट कोलन 8000 पे मेरा सर्वर रेडी है। मैं यूजुअली पहले पोस्टमैन से ही चीज़ों को टेस्ट कर लेता हूँ ताकि पता चल जाए। देखो ये पोस्टमैन है, ठीक है, मैंने सेंड किया, पोस्टमैन से चीज़ें को टेस्ट करके वेरीफाई कर देते हैं कि भैया रिस्पॉन्स बरोबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखो पोस्टमैन पे तो चीज़ें परफेक्ट चल गई। अब सेम चीज़ हम रिएक्ट में से कर देंगे टेस्ट, ठीक है। तो देखो ये React JS का मेरा यूआई है, ठीक है। मैंने उसको कैसे रन किया, मैंने आपको पता है ना कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके मैंने npm run start किया था फ्रंट एंड में, तो वो स्टार्ट करने से मेरा यूआई तो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। तो मैं इसको सिर्फ रिफ्रेश कर देता हूँ पहले, और मैं क्या करता हूँ, अगर आपको डिबगिंग करके भी थोड़ा देखना है तो आप देख लीजिए, क्योंकि उससे आपको पता चल जाएगा डिटेल में। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा जेएस में अपने कोड में, और यहाँ पे सोर्स के अंदर, अच्छा मेरी होम डॉट जे एस फाइल जो है, अच्छा यहाँ पे फ्रंट एंड में मेरी जो home dot J S file है ना उसको मैं लोकेट करता हूँ यहाँ पे, और जो इमेज अपलोड का ये जो कोड है उसमें मैं ये ब्रेक पॉइंट लगा देता हूँ ताकि आपको पूरा फ्लो पता चल जाए। और ब्रेक पॉइंट लगाने के बाद अर्ली ब्लाइट डिसीज की ये इमेज मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप की, तो देखो ये ब्रेक हो गया यहाँ पे पॉइंट, ठीक है। और सिलेक्टेड फाइल को अगर आप वॉच इसमें देखोगे, सिलेक्टेड फाइल को ऐसा करते हैं वॉच में, देखो मैंने वॉच में ऑलरेडी डाल दिया है। अगर, अगर आपका अगर वॉच पैन अगर टोटली क्लियर है ना, तो आप सिलेक्टेड फाइल ऐसा करके डाल दो, तो ये आपकी फाइल की कंटेंट आ गई। देखो ये लास्ट मॉडिफाइड, ये वो, मतलब ये फाइल का एक वेरिएबल है जिसमें अंदर कंटेंट होगी। ओके, यहाँ पे ये एक कॉल करेगा, तो कॉल करने के लिए कौन सा बटन है, मैं है ना ऐसा करता हूँ, कॉल करने के बाद जो रिस्पॉन्स जो है वो मेरा यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, तो यहाँ पे भी एक ब्रेक पॉइंट सेट कर देता हूँ और मैं बोलता हूँ कि भैया जाओ तुम। तो अब ये बैक एंड में जा रहा है और बैक एंड में हम देख लेते हैं कि कुछ आया कि नहीं। अब देखो बैक एंड में तो रिक्वेस्ट आ गई, मैंने बैक एंड को चेक किया था और रिक्वेस्ट आ गई, उसने सर्व भी कर दिया। लेकिन यहाँ पे मैं जब ये कंसोल में आता हूँ तो मेरे को ये कुछ एरर आ रही है, CORS की एरर, कि भैया from origin has been block by CORS. तो आपको ये वेब का एक कॉन्सेप्ट होता है CORS, मैं आपको है ना यूट्यूब में आप व्हाट इज CORS लिखोगे तो आपको एक वीडियो आ जाएगा, ये वाला वीडियो हंड्रेड सेकंड का, आप ये देख लीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि ये एरर क्यों आती है। तो अभी इश्यू क्या हो रहा है कि हमारी जो website है backend तो रिस्पॉन्स कर रहा है रिटर्न, लेकिन website उसको यहाँ पे देखो प्रोसेसिंग, यहाँ पे CORS की एरर आ गई। तो आपको क्या कर रहा है कि backend में आपको क्रॉस ओरिजिन पॉलिसी ऐड करनी है, और वो पॉलिसी ऐड कैसे होती है उसका मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कोड लिया हुआ है। मैं क्या करता हूँ इसको कॉपी करके हमारा जो कोड है, चलो अब कोड में आ जाइए, ये सब बंद कर दीजिए, और जो मेन डॉट पाई फाइल है उसमें आप ये कोड स्निपेट को कॉपी पेस्ट कर दीजिए। मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। आप क्या कर रहे हो कि एक मिनट, ऐप यहाँ पे मैं क्रिएट कर देता हूँ। ऐप क्रिएट करने के बाद आप ऐप के अंदर ऐड मिडलवेयर कर रहे हो, जिसमें CORS मिडलवेयर, जिसमें ये वाला अलाउ ओरिजिन, ठीक है, और CORS मिडलवेयर जो इंपोर्ट होता है वो कहाँ से इंपोर्ट होता है?
एनीवेज वो अभी हम देख लेते हैं। ये CORS मिडलवेयर कहीं से तो इंपोर्ट होता है, एक minute. FastAPI CORS middleware, आपको ये चीज़ आपको इंपोर्ट करनी है FastAPI में, आप डॉक्यूमेंटेशन में पढ़ सकते हो। ठीक है, और हमने क्या किया कि हमने बोला कि अगर लोकल होस्ट 3000 से कोई भी रिक्वेस्ट आती है तो वो अलाउड रिक्वेस्ट है। वेब के वर्ल्ड में अगर क्रॉस ओरिजिन रिक्वेस्ट होती है तो वो ब्लॉक करता है सिक्योरिटी पॉलिसी की वजह से। अब वो कोड हमारे backend में नहीं था तो इसलिए प्रॉब्लम आ रही थी। अब हमने बोल दिया अलाउ ओरिजिन, ओरिजिन तो मतलब ओरिजिन क्या है, लोकल होस्ट कोलन 3000। अब लोकल होस्ट कोलन 3000 क्या है, देखा हमारी website यहाँ पे रन हो रही है, उससे अगर रिक्वेस्ट आती है तो उसको अब हमें अलाउ करना है। तो चलो मैं फिर से अभी backend को रन कर देता हूँ यहाँ पे। चलो भैया backend मेरा रेडी है, ओके। और यहाँ पे देखो कुछ भी रिक्वेस्ट अभी नहीं है। अब मैं फिर से जाता हूँ अपने फ्रंट एंड में, इसको थोड़ा रिफ़्रेश कर देता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद मैं सोर्स में जाके अपना सोर्स कोड जो है उसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। अरे भैया कहाँ गया मेरा सोर्स कोड, अच्छा यहाँ पे होगा। Potato disease front end source home dot J S, और होम डॉट जे एस में हमने कुछ ब्रेक पॉइंट डाले थे, जैसे कि यहाँ पे एक ब्रेक पॉइंट डाला था और यहाँ पे डाला था, ठीक है। तो फिर से अब हम drag and ड्रॉप करते हैं इमेज को। अच्छा यहाँ पे इमेज आ गई। अब देखो मैं जब रिक्वेस्ट फायर करूँगा तो यहाँ पे भी कुछ नहीं है ना, तो देखो मैं आपको रिक्वेस्ट फायर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से रिक्वेस्ट अगर मैंने फायर कर दी ये, तो देखा है यहाँ पे आ गया रिस्पॉन्स, और ये रिस्पॉन्स इसने भेजा यहाँ पे। देखो ये वाले रिस्पॉन्स में आ गया आर ई एस। तो ये जो आर ई एस अभी है उसमें डेटा है, डेटा के अंदर देखो क्लास और कॉन्फिडेंस आ गया अपना अर्ली ब्लाइट, तो वो उसको सिर्फ रेंडर करेगा। तो मैं जब यहाँ पे रन करूँगा, वंडरफुल, देखो अपनी website मस्त चकाचक रेडी हो गई। अब आप क्लियर कर दो और दूसरी इमेज अगर डालनी है तो दूसरी इमेज डाल दो यहाँ पे। ये अर्ली ब्लाइट थी ना, अब हेल्दी को करते थे टेस्ट, तो हेल्दी को drag and ड्रॉप किया, देखो हेल्दी, अरे वाह घोड़े की तरह चल रही है अपनी website.
तो बस आज के वीडियो में इतना ही है। हम नेक्स्ट वीडियो में जो फ्यूचर वीडियो आएंगे उसमें हम मॉडल को जीसीपी में डिप्लॉय करेंगे, टीएफ लाइट में कन्वर्ट करके, और बाद में हम मोबाइल ऐप भी बनाएंगे। लेकिन आज के वीडियो में हमने ये website बनाई, सारा सोर्स कोड वगैरह वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगी। अगर आपको ये प्रोजेक्ट दोस्तों पसंद आ रहा है तो थम्स अप कीजिए, वो मेरे इस सेशन की फ़ीस है, अपनी फ़ीस तो पे करनी पड़ती है ना गुरुजी को, तो वो आपका थम्स अप होगा और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा।